Welcome back to my channel friends, food life and home decor. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अपने होटल का room tour. जैसा कि मैंने बताया था कि कल हम 1 o'clock hotel पहुँचे थे, तो इसके बाद फिर हम लोगों ने रेस्ट किया और तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और शेयर करते हैं आपके साथ room tour. जैसे एंट्री लेते हैं, लिफ्ट से बाहर निकलते हैं तो एक बड़ी प्यारी सी लॉबी है और ये लॉबी एरिया से जैसे इन करते हैं तो यहाँ से हमारा रूम शुरू होता है। और रूम के साइड में उन्होंने छोटा सा एक किचन काउंटर दिया हुआ था जिसमें सारी चीज़ें थी, माइक्रोवेव, केटल, एवरीथिंग, मतलब छोटा सा एक फ्रिज भी था। और ये उसके साथ लगा हुआ एक ब्रेकफास्ट काउंटर था जो कि मिर्ज़ो को बहुत इंटरेस्टिंग लगा। उसने रिक्वेस्ट किया कि मम्मा घर पे भी ऐसे ही एक ब्रेकफास्ट काउंटर बनाते हैं। तो ये इस तरह का था और neat and clean, hygiene, everything बहुत अच्छा था because Covid के टाइम में ये सब भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये केटल था, टी का तब टी स्टेशन टाइप बनाया हुआ था उन्होंने, और एक छोटा सा फ्रिज था यहाँ पे, मिनी फ्रिज। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है बच्चों को छोटी छोटी चीज़ें मिनिएचर टाइप। और ये कटलरी था, मतलब सिंपल जैसे एक होता है ना छोटा सा किचन अपना विथ ट्रॉली एंड ऑल, सब कुछ अरेंजमेंट था। सिंक एरिया था विथ माइक्रोवेव, तो सारी चीज़ें थी। और इसके बाद ये तो मुझे बहुत ही प्यारा लगा और बिल्कुल एक छोटा सा काउच था। और ये अपना उस साइड क्या है ना, बालकनी एरिया है, तो ये मैं आपको दिखाती हूँ बाद में, पहले आपको इस एरिया का टूर दे देती हूँ। तो यहाँ पे इस तरह का एक काउच था और ये कारपेट था जो कि ज्योमेट्रिकल प्रिंट में था, उसके ऊपर एक टेबल रखा हुआ था और साथ में ऊपर एक पेंटिंग लगी थी। और साइड काउच के साइड में एक साइड टेबल था और साथ में एक लैंप लगा हुआ था। लैंप की डिज़ाइन भी अच्छी यूनिक थी। तो चलिए चलते हैं गैलरी एरिया में और एंजॉय करते हैं नाइट व्यू। तो कुछ ऐसा है नाइट व्यू गैलरी से, मैं आपको मॉर्निंग का भी शेयर करूंगी। चलिए बेडरूम की तरफ चलते हैं और बेडरूम का टूर करते हैं। ये बेडरूम स्टार्ट होता है हमारा यहाँ से, इसमें वुडन फ्लोरिंग की हुई है और ये है ड्रेसिंग एरिया। साथ में बेड के दोनों साइड इन्होंने लैंप दिए हुए हैं जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं। और ये है अपना वर्क स्टेशन जो उन्होंने दिया है, आपको अगर ऑफिस का कुछ वर्क करना हो तो आप बैठ के वहाँ पे कर सकते हो। और ये है बाथरूम जो कि काफ़ी अच्छा था और इस तरह से इसमें एक ग्लास पार्टीशन लगी हुई है जो इसे बाथिंग एरिया को अलग करती है।
ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग की क्लिप है और अभी हम लोग सुबह सुबह उठ गए हैं और हमारा ट्रक भी आने वाला है जो कि सामान अनलोड करेगा हमारे फ्लैट में। तो चलते हैं, अभी रेडी होंगे और उसके बाद जाएंगे फ्लैट में। कुछ इस तरह का सीटिंग अरेंजमेंट यहाँ पे दिया हुआ था और बहुत ही प्यारा सा व्यू था हमारे होटल की गैलरी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, रेडी होते हैं और बनाते हैं चाय। चाय पियेंगे, फ्रेश होंगे और उसके बाद नीचे जाकर ब्रेकफास्ट करेंगे एंड then उसके बाद निकलेंगे फ्लैट के लिए। तो कोशिश करूँगी मैं फ़्लैट का आपको कुछ व्यू दूँ और देखती हूँ सामान के अरेंजमेंट हो कितने तक हो पाता है और मैं कितना वीडियो आपके साथ शेयर कर पाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मिर्ज़ू अभी तक सो रहा है तो उसको उठाती हूँ और रेडी होते हैं। और अब हम लोग निकल गए हैं, नीचे बुफे है, ब्रेकफास्ट काउंटर लगा हुआ है तो ब्रेकफास्ट करेंगे। और हम लोग आ गए हैं फ्लैट में और सामान भी अनलोड होना शुरू हो गया है। ये ड्राइंग एरिया है और ये है हमारा बेडरूम। यहाँ पे भी बेडरूम में वुडन फ्लोरिंग की हुई है। सामान अनलोड हो गया था और उन्होंने काफ़ी अच्छी तरह से मतलब bed and sofa and all सब कुछ फिक्स करके दिया। तो थोड़ा सा सॉर्टेड हो गया है घर, कर्टन्स लगा दिया है हमने। और ये जो आप देख रहे हो गैस का कनेक्शन मुझे नेक्स्ट डे मिला। मैं नेक्स्ट इवनिंग में आई थी होटल से तो गैस का कनेक्शन हो गया था। तो मैंने सोचा कि कुछ मीठा बना लूँ, तो एक इस तरह का मैंने एक पॉट भी लाया था अपने साथ जो कि बिल्कुल न्यू है, स्टिकर भी नहीं निकला है। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पे फिरनी। और क्योंकि नया घर है और नया सेटअप शुरू हो रहा है तो एक मीठा बनाना तो बनता ही है। मैं यहाँ पे बना रही हूँ रवा फिरनी। रवा को हल्का सा सौटे किया है और इसे ऐड किया है मिल्क में और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक होने देना है। तो इसे धीरे धीरे कुक होने देंगे और बाद में इसमें ऐड करेंगे शुगर एंड ड्राई फ्रूट्स जो भी। तो जब तक ये कुक होता है चलिए मैं आपको बैल्कनी से व्यू देती हूँ। हमारे फ्लैट से भी व्यू बहुत प्यारा है। ये सनसेट हो रहा है और देखिए कितना प्यारा सा व्यू है। माशाअल्लाह बहुत अच्छा व्यू है हमारे फ्लैट से भी। और यहाँ पे फिरनी लगभग पक गई है। मैंने बीच में इसमें आकर sugar, almond and green cardamom का जो मैंने एक पाउडर तैयार किया था वो ऐड किया है। और बहुत ज़्यादा कुछ नहीं ऐड कर रही हूँ because अभी मेरे पास सारा सेटअप है नहीं। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ।